सबाज बाबुने भी ये कहा है और क्यों कहा नहीं उन्यों ने वही किया उस समय का एठ काम था देश के स्वतनद्ता के लिए लढ़ाई कील लेकिन इस लढ़ाई को करते करते उन्हों ने रभारत के मनुस्श्यों में कैसे कैसे मनुष्यूत्पन कियों अकेले नहीं उन्होंने अकेले अपने शहयों की अपने जैसे खड़े की जो आजेवन इस्वर्त का निर्वा करते हैं कि एक दीप से जला दूसरा जलते दीप आने ऐसे उनके आजार इंद भौश की अवस्था होगे कि एसे उनके स्वाटंद्रे के संगर्श की जोगी सबके नदय में पर हाँ हमको यहीं करना है स्वतंद्रता प्राप्त हुई उसमें स्वाटा तंद्र लाना जेश के उतिहासिक धारा देश का इतिहासिक चिंतन उसके अनुसार हम सबके जीवन की पुदर रचना होनी है उसके लिए आवश्चत गुनवत्ता और उसके लिए आवश्चत संग धितता एकात्मता समाज की खड़ी करनी है यह बहुत बड़ा काम है देश के लिए मरना था हस्ते हस्ते घली चड़ गए तुमाज बाबु यह से लोग अभी मरने का समय लेकिन देश के लिए कण कण तिल्टिल प्रतिक्षण जीना पड़ेगा स्वतंत्र हो गए इसलिए काम पुरा नहीं हुआ स्वाधिरता आ गड़ी अब राज्य करने वागा अग्रेज नहीं है अब हम ही लोग राज्य कर रहे अपने प्रतिनी योग के द्वार लेकिन अईतियासिक धाला और चिंतन के अनुसार स्वतंत्र भारत का अपना रूम जो सारी दुनिया के लिए एक मानत बन सके सुखशांति को प्राप्त करने का नया रास्ता दे सके ऐसे भारत को गड़ना है तो प्रतिक्षण उसी समर्पन भाव से उसी देशवक्ति के भ हुए और उसी प्रकार सबको जोड़ते हुए हम सबको आगे बढ़ना है यह काम हमारे सामने है इसलिए प्रतिवर्षण खुटे बड़े कारिक्षण करके तभी लोगों के सामने तभी अपनी शाखा में अपने वो दित मंड़म में हम नेताजी का स्मरण करते हैं उसी भा से हम एक दिव्य मनश्य बन जाएंगे और भारत वर्षण के उम्नति का रास्ता प्रशस्त होगा और संपूर्ण दुनिया को राहत करिना वाला एक उपाय दुनिया में खड़ा होगा